नमस्कार दोस्तों, मैं उमेश आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल में फिर से बहुत बहुत स्वागत करते हैं। देखिए दोस्तों, आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो कि बकरी जो पालन है वो करना चाहते हैं। तो आप सभी जानते हैं कि अगर आप बिहार में बकरी फार्म खोलते हैं यानी कि बकरी पालन करते हैं तो आपको जो है बिहार सरकार के द्वारा अनुदान दी जाती है। मतलब कि आपको जो है एक सहायता राशि दी जाती है जिसके माध्यम से आप जो है बहुत ही कम लागत में अपना जो बकरी फार्म है वो खोल सकते हैं और अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। क्योंकि आज के डेट में देखेंगे तो बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। और इसी को देखते हुए जो है बिहार सरकार भी बकरी फार्म जो लोग खोल रहे हैं उनको जो है प्रोत्साहित कर रही है, अनुदान दे रही है कि आप लोग बकरी फार्म खोलिए, खुद का रोज़गार तो आप क्रिएट कर ही रहे हैं, साथ ही साथ कुछ लोगों को भी रोज़गार आप दे रहे हैं। तो अगर आप भी बिहार में बकरी फार्म यानी कि बकरी पालन करना चाहते हैं, उस पर अनुदान लेना चाहते हैं, तो कैसे उसके लिए अप्लाई करेंगे, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायर्ड होती है, साथ ही साथ कितना बकरा बकरी पे आपको कितना अनुदान मिलता है, किस तरह से मिलता है, उसके रिगार्डिंग जो है सभी जानकारी इस video में क्लियर करके बताया जाएगा। तो प्लीज़ video शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा और video थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ video को लाइक करिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है और ऐसे ऐसे वीडियोज बनाने के लिए बहुत ज़्यादा एनर्जी देता है। देखिए, सबसे पहले हम आपको बता दें कि जो बकरी फार्म होता है ना, वो सबसे पहले आपको खोलना पड़ता है, ठीक है। खोलने के बाद जो है आपको यहाँ पे अनुदान पाने के लिए जो है आवेदन करना होता है, उसके बाद ही आपको यहाँ पे अनुदान जो है दिया जाता है। तो बकरी फार्म आप चाहें तो खुद के पैसे से या फिर आप चाहें तो सरकार से लोन लेकर, बैंक से लोन लेकर जो है खोल सकते हैं और खोलने के बाद जो है आप यहाँ पे अनुदान प्राप्त करने के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि देखिए इसमें क्या होता है कि एक लिमिट बनाया गया है, सरकार ने एक जो है निर्धारित यहाँ पे किया हुआ है कि आप इतना बकरी और इतना बकरा का जो फॉर्म खोलते हैं तो आपको जो है कितना लागत आएगी और उस पर कितना सरकार आपको अनुदान देगी। तो यहाँ पे साफ-साफ आप देखेंगे तो पेपर के माध्यम से बोला गया है कि अगर आप 10 बकरी और एक बकरे का फॉर्म खोलते हैं और उसके लिए एक शेड बनवाते हैं तो उसमें जो है जो सरकार के द्वारा निर्धारित लागत घोषित किया गया है वो जो है 1 लाख रुपया किया गया है। यानी कि सरकार ने ये माना हुआ है कि अगर आप 10 बकरी और एक बकरा खरीदते हैं, उसके लिए एक शेड बनवाते हैं, तो आपको जो है 1 लाख रुपया खर्चा आएगा। तो अगर आप 10 बकरी और एक बकरे का जो है जो बकरी फॉर्म होता है खोलते हैं तो आपको जो है 1 लाख रुपया खर्चा आएगा, जिसमें से 60% यानी कि 60,000 जो है आपको सरकार यहाँ पे अनुदान देगी। मतलब कि 1 लाख रुपया आप लगाकर जो है अपना बकरी फॉर्म खोले हुए हैं और उस पर आप अनुदान के लिए अप्लाई करेंगे तो 60,000 रुपये जो है सरकार आपको यहाँ पे दे देगी। तो इस तरह से आप 40,000 रुपये पे ही 10 बकरी और एक बकरे का जो है फॉर्म खोल सकते हैं। इस तरह से मान लीजिए अगर आप 100 बकरी और 5 बकरे का जो है फॉर्म यहाँ पे खोल रहे हैं तो उस पर जो है सरकार ने बोला हुआ है कि 10 लाख रुपए तक का जो है यहाँ पे लागत आएगी, जिसके लिए यहाँ पे आपको जो है 6 लाख रुपए तक का जो है अनुदान यहाँ पे सरकार से दिया जाएगा। तो ऑलमोस्ट मैंने आपको सारा जानकारी बता दिया। आप चाहें तो 20 बकरा 2 बकरी के लिए खोल सकते हैं या फिर उससे भी ज़्यादा आप चाहें तो खोल सकते हैं। लेकिन यहाँ पे दस बकरी और एक बकरा से लेकर जो है सौ बकरी और पाँच बकरा तक जो है आप यहाँ पे गोट फार्मिंग कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे ऑलमोस्ट आपको सारा जानकारी बता दिया कि जितना भी लिमिट का आप खोलेंगे, जितना भी आपका लागत जाएगा, उसका जो है साठ परसेंट आपको जो है यहाँ पे अनुदान दे दिया जाएगा बिहार सरकार द्वारा। अब इसके लिए हम बात कर लेते हैं कि आपके पास जो है कितना ज़मीन होना चाहिए। मान लीजिए आप बकरी पालन कर रहे हैं तो उसके लिए आपके पास कहीं ना कहीं ज़मीन की रिक्वायर्ड होगी, क्योंकि उनको रखना पड़ेगा, उनको देखभाल करने के लिए बकरियों को। तो इसमें बोला गया है कि अगर आप दस बकरी और एक बकरे का गोट फार्मिंग खोलते हैं, यानी कि बकरी फॉर्म खोलते हैं, तो आपको जो है कम से कम 900 स्क्वायर फीट का जो है ज़मीन आपके पास होना चाहिए, चाहे आप लीज पर लिए हुए या फिर आपका खुद का है, होना चाहिए। क्योंकि इसमें जो है 300 का जो आप शेड बनवाएंगे और 600 जो है खुला रहेगा, 600 स्क्वायर फीट खुला रहेगा, जिसमें बकरी वकरी का सब देख रेख वगैरह वगैरह आप कर सकते हैं। लेकिन 300 में जो है आपको शेड बनवाना होगा बकरियों को रखने के लिए। उस तरह से मान लीजिए अगर आप ज़्यादा बकरा बकरी रख रहे हैं तो उसके हिसाब से आपको और भी ज़मीन यहाँ पे लगेगा, ज़मीन आपके पास होना चाहिए, तो आप यहाँ पे गोट फार्मिंग कर सकते हैं। तो ऑलमोस्ट मैंने आपको सारा जानकारी बता दिया। अब यहाँ पे होता क्या है कि इसके लिए फॉर्म कैसे अप्लाई होता है उसको समझिए। देखिए, बिहार सरकार जो है हर ज़िले को जो है इसके लिए जो है फॉर्म फिल करने का मौका देती है। पोर्टल पे जो है इसका लिंक एक्टिवेट होता है, जो कि फरवरी से मार्च में ऑलमोस्ट हो जाता है, लेकिन अभी जो है इसका लिंक एक्टिवेट नहीं हुआ है। लिंक एक्टिवेट होगा तो एक फॉर्म आपको भर के बता देंगे कि आप कैसे फॉर्म को अप्लाई करेंगे। ऑनलाइन ही मोड में आपको फॉर्म को फिल करना होता है और फॉर्म को फिल करने के बाद आपको जो है यहाँ पे अनुदान दिया जाता है। तो इसके लिए आपके पास जो डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए, पैन कार्ड होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, बैंक खाता होना चाहिए। साथ ही साथ जिस ज़मीन में आप गोट फार्मिंग किए हुए हैं उसका अगर रेंट का है तो रेंट एग्रीमेंट होना चाहिए, खुद का ज़मीन है तो उसका एलपीसी या फिर रसीद होना चाहिए। तो ये सारे डॉक्यूमेंट जो आपको देने होते हैं और अप्लाई करने होते हैं। उसके बाद वेरिफिकेशन करने के बाद आपको जो है फॉर्म पे जो भी आपने बकरी फॉर्म खोला हुआ है उस पर जो है सरकार आपको साठ परसेंट तक यहाँ पे अनुदान प्रोवाइड करती है, आपको देती है। तो अभी इसका फॉर्म स्टार्ट नहीं हुआ है, हालांकि पेपर में देख सकते हैं कि फरवरी से लेकर मार्च में बोला गया है कि इसका पोर्टल खुल जाएगा, लेकिन अभी नहीं खुला हुआ है। खुद मैंने चेक किया। तो जैसे ही इसका पोर्टल ओपन होता है तो एक वीडियो बनाकर आपको जानकारी देंगे और आपको बताएंगे किस तरह से जो है गोट फार्मिंग पे सब्सिडी लेने के लिए आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। तो ऑलमोस्ट मैंने आपको सारा जानकारी बता दी है, मुझे लग रहा है कि कुछ छूट रहा है, फिर भी आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और एक बात का ध्यान रखिएगा, अगर आप लोन लेकर बकरी फार्म खोल रहे हैं तो जो भी आपका अनुदान का राशि होगा वो बैंक वालों को जाएगा, इस बात को समझिएगा, उसके खाते में जाएगा लोन वाला में। तो अगर आप खुद से खोल रहे हैं तो सब्सिडी जो है आपके खाते में आएगा। तो ये सारी चीज़ों जो है आपको फॉलो करना होता है, सब जो क्राइटेरिया है आपको फुलफिल करना होता है। ज़्यादा जानकारी के लिए यहाँ पे एक पेपर का नोटिस है, इसको आप पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, इसमें भी आपको ऑलमोस्ट सारा जानकारी मिल ही जाएगा। इसके रिगार्डिंग मैंने एक आर्टिकल भी लिखा हुआ है, आप नीचे लिंक पर क्लिक करके आर्टिकल को भी पढ़ सकते हैं। वहाँ पे पेपर का जो कटिंग है वो भी आपको देखने को मिल जाएगा और आर्टिकल में सभी जानकारी ऑलमोस्ट मैंने बता ही दिया है। जैसे ही पोर्टल ओपन होता है तो वहीं पे आपको हम लिंक भी प्रोवाइड कर देंगे, जिसके माध्यम से आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो बस आज की इस video में इतना ही। video थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो video को लाइक करें। चलिए मिलते हैं एक नए video में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहाँ भी रहें सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।